पाकिस्तान के सलामी बल्लेबाज चर्चे में हैं क्योंकि हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो घरेलू सीरीज़ खेला गया था ओडीआई सीरीज़ में उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया है और ओडीआई रैंकिंग में 10 नंबर से तीसरे नंबर पे आ गए हैं। लेकिन चर्चा इस बात को लेकर फिर से एक बार हो रही है कि क्या imam ul-Haq अपने सेक्स स्कैंडल्स के लिए जेल में गए थे। जानने के लिए वीडियो पूरा देखिएगा दोस्तों। बात है सन 2019 की, जब ट्विटर में एक यूज़र द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्राइवेट चैट imam ul-Haq का कर दिया गया था लीक। व्हाट्सएप के उन चैट्स में ये देखा जा सकता है कि imam ul-Haq कई लड़कियों से चैट कर रहे थे और ये पता लग रहा है कि उनके साथ रिलेशन में भी थे। और आरोप ये लगाया जा रहा था तब कि लड़कियों से बात करते हैं imam ul-Haq, उनको शादी का झांसा देते हैं लेकिन शादी नहीं करते हैं। इस बात की जब तहकीकात हुई तब ये पाया गया कि imam ul-Haq उसमें आरोपी है या फिर अपनी गलती वो मान रहे हैं। और इस बात को लेकर ये अटकलें लगाई जा रही थी कि imam ul-Haq को हो जाएगी जेल और pcb की तरफ से बैन भी किया जाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। pcb ने ये ज़रूर कहा कि अपने खिलाड़ियों को लेकर थोड़े से और सख्त वो रहेंगे, लेकिन उनके निजी ज़िंदगी में ज़्यादा दखल अंदाजी नहीं करेंगे। और बैन भी नहीं हुआ था और ना ही वो जेल गए थे। और हाल ही में उनका प्रदर्शन इतना बेहतर रहा था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ओडीआई सीरीज़ में, उनके बल्ले से दो सेंचुरीज़ और एक हाफ सेंचुरी भी देखने को मिला था। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या imam ul-Haq को एक ऐसे बड़े स्कैंडल के लिए जेल में जाना चाहिए था या फिर कुछ ठोस कदम इनके ऊपर उठाना चाहिए था? क्या है आपका मानना, बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। और साथ ही साथ वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो करें लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा उस बेल आइकन के साथ। धन्यवाद।